नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel real coin company पर। दोस्तों, आज आपके साथ कुछ ऐसे नोट और सिक्के रेयर करेंसी है जो शेयर करने वाला हूं। वो अगर आपके पास में है तो आप डायरेक्ट मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं और उसके साथ ही इन नोट और सिक्कों की वैल्यू के बारे में भी डिस्कशन करेंगे और इनमें क्या खूबी होनी चाहिए और क्या कीमत इनके बदले में मिलेगी, वो तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। उसके साथ ही दोस्तों, कौन कौन से जो कोमेमोटिव कॉइन है वो वैल्यूबल है, डिमांडिंग वाले हैं और उनके बदले में आपको क्या कीमत मिलने वाली है, ये जानकारी भी देंगे। कोमेमोटिव कॉइन यानी कि सिक्के की एक तरफ उस सिक्के की वैल्यू लिखी होती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पचास पैसे का सिक्का है, ऊपर सत्यमेव जयते लिखा हुआ है और अशोक पिल्लर बना हुआ है। पीछे की तरफ आप देखेंगे ये जो इंदिरा गांधी जी की पोर्ट्रेट बनी हुई है और इसी तरह के जो और सिक्के होते हैं जिस पर महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू या किसी और महापुरुष की तस्वीर वाले जो सिक्के होते हैं उन्हें कोमेमोटिव कॉइन कहा जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 20 पैसे का कोमेमोटिव कॉइन है जिसमें एक तरफ अशोक पिलर बना हुआ है, नीचे 20 पैसे लिखा हुआ है और दूसरी तरफ महात्मा गांधी जी की पोर्ट्रेट बनी हुई है। तो इस तरह के कोमेमोटिव कॉइन कौन कौन से हैं जो काफ़ी ज़्यादा डिमांड में है और सबसे ज़्यादा कीमती है, उनके बारे में भी आपको तमाम जानकारी इस वीडियो में मैं देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं अविनाश यादव, पुराने नोट और सिक्कों का बायर और न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया का एक रजिस्टर्ड मेंबर, स्वागत करता हूं आपका हमारे इस real coin company YouTube channel पर। दोस्तों, इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं या फिर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आगे दिया हुआ घंटी का बटन दबा करके सभी नोटिफिकेशन चालू कर लीजिएगा, जिससे कि आगे आने वाली तमाम वीडियो भी आपको मिल सके। और उसके अलावा आप अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए जब भी हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करें और उस कमेंट का कोई रियल बायर अगर रिप्लाई देता है तो उसका भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। कई बार क्या होता है कि जब भी ये बायर जो होते हैं ये कमेंट्स चेक करके लोगों को रिप्लाई देते हैं, लेकिन वो लोग ना तो उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ होता है और ना ही वो दोबारा आकर के कमेंट्स देखते हैं, चेक करते हैं। इसी वजह से उनको पता ही नहीं चलता है कि हमने जो कमेंट किया है जो करेंसी के बारे में, उस कमेंट का किसी बायर ने रिप्लाई दिया है या कोई उस करेंसी में इंटरेस्टेड है, उसे खरीदना चाहता है। और फिर आप आकर के हमारे ही वीडियो के नीचे कमेंट करते हो कि सर काफ़ी बार हमने कमेंट किया है और आपका कोई भी बायर अभी तक हमारे घर पर नहीं आया या फिर हमारे कमेंट का कोई भी रिप्लाई नहीं दिया गया। तो दोस्तों, आपको बता दूं, अगर आप चाहते हैं कि बायर आपके घर पर आकर के आपके तमाम तरह की रेयर करेंसी को कलेक्ट करे तो आपके पास में कम से कम 15-20 रेयर करेंसी होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि वो सिक्के ही हो, नोट भी हो सकते हैं। और अगर नोट और सिक्के दोनों हैं तब भी आप बेच सकते हैं। कौन कौन से नोट और सिक्के रेयर है ये पहली बात तो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यूट्यूब पर काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो कि वीडियो बना करके डालते हैं नोट और सिक्कों की, और वो ऐसी करेंसी भी बताते हैं, जिसकी लाखों रुपए कीमत बता देते हैं, लेकिन real numismatic society of India की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाकर के देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि जिस करेंसी की हमने लाखों में कीमत देखी थी किसी वीडियो में, वो करेंसी तो हकीकत में रेयर है ही नहीं। इसलिए दोस्तों ऐसे लोगों से आप भ्रमित बिल्कुल भी ना हो। और एक बात और बता दूं, वीडियो के नीचे जब भी कमेंट करें वीडियो पूरा देख कर करें। और अगर कमेंट में कोई व्यक्ति आपको रिप्लाई दे रहा है, बायर बन के आपसे कांटेक्ट कर रहा है और आप उससे जैसे ही कांटेक्ट करते हैं तो वो अगर आपसे रजिस्ट्रेशन शुल्क मांगता है तो आप समझ जाइए वो रियल बायर नहीं है, वो कभी भी आपके नोट और सिक्के नहीं बिकवाएगा। क्योंकि दोस्तों पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए एक रुपया भी फीस नहीं लगती है। जो लोग रजिस्ट्रेशन शुल्क लेते हैं वो बायर नहीं होते हैं, वो फ्रॉड लोग होते हैं। आप रजिस्ट्रेशन के नाम पर जितना भी पैसा देते हैं उसी के लिए वो बस कांटेक्ट करते हैं आप लोगों से। अब दोस्तों आपको बता दूं कि नोट और सिक्के आप बेचना चाहते हैं तो कमेंट कैसे करना है वीडियो के नीचे। दोस्तों कोई भी नोट ले लीजिए, अगर आप नोट बेचना चाहते हैं, जैसे कि पाँच रुपये का ये ट्रैक्टर वाला नोट है, आप इससे बेचना चाहते हैं तो कमेंट में आपको सबसे पहले लिखना है फाइव रुपीज़ ट्रैक्टर नोट। आप हिंदी में कमेंट लिखिए, आप इंग्लिश में लिखिए, जो लैंग्वेज आप जानते हैं उस लैंग्वेज में आप कमेंट लिख दीजिए। पाँच रुपये का ट्रैक्टर वाला नोट सबसे पहले ये लिखना है। उसके बाद में सीरियल नंबर दोस्तों लिखनी है। अगर इस यहाँ पर सीरियल में कहीं पर भी सात सौ छियासी आ रहा है या फिर फैंसी या सुपर फैंसी सीरियल नंबर है, फैंसी सीरियल नंबर वो होगी जिसमें ये छः के छः अंक एक जैसे होंगे, और सेमी फैंसी सीरियल नंबर वो होगा जिसमें पीछे के चार अंक या शुरुआत के चार अंक एक जैसे होंगे। तो आपके पास में अगर इस तरह की सीरियल नंबर वाला कोई नोट है तो सीरियल नंबर लिखनी है, और अगर नॉर्मल सीरियल का जैसे कि आप देख सकते हैं ये नोट है तो आपको सिर्फ और सिर्फ कौन सा नोट है कि पाँच रुपये का ट्रैक्टर वाला नोट है, फिर गवर्नर जनरल का नाम लिखना है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सुब्बा राव लिखा हुआ, तो गवर्नर जनरल का नाम जरूर लिखना है। फिर दोस्तों आपको लिखना है कि कितने नोट है इस टाइप के, जैसे कि ये ट्रैक्टर वाला एक नोट है, ये दो नोट, लेकिन दोस्तों इस पर विमल जालान के सिग्नेचर है, इसलिए आपको इसके लिए अलग से लिखना होगा कि पाँच रुपये का ट्रैक्टर वाला नोट गवर्नर जनरल विमल जालान। इसमें भी जो सीरियल नंबर है वो नॉर्मली है, इसलिए सीरियल नंबर लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगला नोट दोस्तों आप देख रहे हैं, ये भी ट्रैक्टर वाला नोट है और इस पर भी गवर्नर जनरल के जो सिग्नेचर है वो अलग गवर्नर के हैं। सी रंगराजन जो गवर्नर जनरल है उनके सिग्नेचर है, तो इसके लिए भी आपको अलग से लिखना पड़ेगा पाँच रुपये का ट्रैक्टर वाला note governor general C Rangarajan, और सीरियल नंबर इसमें भी नॉर्मल है तो वो आपको नहीं लिखना है। अब यहाँ पर आप देखिए गवर्नर जनरल विमल जालान के सिग्नेचर वाला ही ये नोट है नॉर्मल सीरियल का। तो यहाँ पर जो आपने गवर्नर जनरल विमल जालान के सिग्नेचर वाले नोट के बारे में देखा, पहले जो कमेंट किया था उसमें और इसमें भी डिफरेंस है दोस्तों। ये नोट है, इस पे गांधी जी की तस्वीर बनी हुई है और ये जो पहले वाला नोट था उसमें अशोक पिल्लर बना हुआ है। तो इसलिए इन सबकी अलग-अलग करेंसी की आपको डिटेल लिखनी है। उसके बाद आपको बता दूं कि अगर कोई अगर सिक्का आप बेचना चाहते हैं तो उसके लिए कमेंट कैसे करना है। जैसे कि ये सिक्का ले लीजिए जिसपे सुभाष चंद्र बोस जी की पोर्ट्रेट बनी हुई है, कोमेमोरेटिव कॉइन है।
आप अच्छे से देख सकते हैं। और ये दो रुपये का सिक्का है, तो आपको सबसे पहले लिखना है टू रुपी कॉइन। उसके बाद कोमेमोटिव कॉइन है, सुभाष चंद्र बोस की पोर्ट्रेट बनी हुई है, इसे जारी करने का वर्ष लिखा हुआ है 1997, ये भी आपको जरूर लिखना है। और अगर किसी सिक्के पे मिंट मार्क है तो वो मिंट मार्क भी आपको जरूर लिखना है, अगर मिंट मार्क नहीं है तो नहीं लिखना है। यहाँ पर आप देखिए सन लिखा हुआ है 1978, एक रुपये का सिक्का है और नीचे मिंट मार्क डॉट का लगा हुआ है, तो ये भी आपको कमेंट में जरूर लिखना है। इस तरह से करेंसी की पूरी डिटेल लिखने के बाद दोस्तों आपको खुद की भी पूरी डिटेल लिखनी है। दोस्तों खुद की डिटेल में आपको अपना नाम लिखना है, आपके घर का पूरा एड्रेस लिखना है और आपको अपना फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस, ये तमाम जानकारी लिखनी है, जिससे कि कोई भी बायर अगर आपके नोट और सिक्के लेना चाहता है वो कमेंट का रिप्लाई ना दे करके आपके नंबर पर डायरेक्ट आपसे कांटेक्ट कर लेगा। और जो भी करेंसी आपके पास में है, अगर ज़्यादा करेंसी हुई तो वो बायर आपके घर पर कोई भी अपना एजेंट भेज देंगे या खुद आ जाएंगे। और अगर एक दो नोट या सिक्के आपके पास में है तो आपको वो एड्रेस बता देंगे अपनी numismatic shop का, जहां पर जाकर के आप अपने नोट और सिक्के आराम से बेच सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आपके पास कोई भी रेयर करेंसी पड़ी है और उससे रिलेटेड कोई आप जानकारी लेना चाहते हैं, कोई भी आपका सवाल हो पुराने नोट और सिक्कों से जुड़ा या फिर बायर से जुड़ा कोई भी सवाल हो, आप मेरे से पूछ सकते हैं। इस वीडियो के नीचे तो आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी करेंसी से रिलेटेड ही कमेंट करना है, लेकिन आप मेरे फेसबुक पेज पर मेरे से डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। करेंसी बायर्स और real coin company दो पेज है फेसबुक पर हमारे, वहां पर जाकर के आप हमें मैसेज कीजिए या फिर हमारे जितने भी वीडियोस डाले हुए हैं उन वीडियोस के नीचे आप आराम से अपने नोट और सिक्कों की फ़ोटो और वीडियो, कोई भी सवाल हो आपका तो आप हमारे फेसबुक पेज पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।